हेलो दोस्तों, मैं हिमानी आप सबका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Honest Himani पे। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ब्यावर की फेमस तिल पट्टी। जी हाँ दोस्तों, तिल पट्टी, ये तिल की पापड़ी के नाम से भी इसे जाना जाता है और ये तिल के पापड़ भी आप इन्हें बुला सकते हैं क्योंकि बिल्कुल पतले पापड़ के जैसे होते हैं। देखने में बिल्कुल इतने बढ़िया लगते हैं और खाने में इतने टेस्टी होते हैं कि देखते ही मन कर उठता है और बनाने में बहुत इजी है। और आज की रेसिपी मेरी स्पेशल भी होने जा रही है क्योंकि इसे बनाने में मेरे साथ मेरी लगी है मेरी सासू माँ। तो आज की रेसिपी बेसिकली एक्सपीरियंस भी है उसमें मेरी सासू माँ का और हम दोनों ने साथ में मिलकर बनाई है, तो डेफिनेटली बहुत टेस्टी बनी है। तो आइए देखते हैं कैसे बनती है ब्यावर की स्पेशल तिलपट्टी। सबसे पहले दोस्तों हम लेते हैं एक भारी तले की कढ़ाई, जिसे कि हम गर्म होने के लिए रख देते हैं। ये थोड़ा तेज़ गर्म होनी चाहिए ताकि इसमें चीनी अच्छे से मेल्ट हो सके। इसके बाद हम लेते हैं एक कप तिल। इन्हें हमने हल्का सा रोस्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल हल्का गोल्डन कलर आया है। और साथ ही में उसका हाफ अमाउंट हम लेते हैं शुगर, यानी कि आधा कप शुगर। एक कप तिल लेंगे तो उसके साथ आधा कप शुगर, ये परफेक्ट कॉम्बिनेशन होगा। इसके साथ ही फ्लेवरिंग के लिए मैं लेने जा रही हूँ इसमें, पहले तो ये मैं दिखाती हूँ, पिस्ता लिए हैं मैंने, बिल्कुल बारीक काट लिया है इन पिस्ता को। और साथ में मैंने लिया है इलायची, इसके हमने सिर्फ दाने लिए हैं, दानों को निकालकर उसका अच्छे से पाउडर कर लें। इस गरम कढ़ाई में हमने चीनी को मेल्ट होने के लिए डाल दिया है। हम इसमें पानी का बिल्कुल भी उपयोग नहीं करेंगे, तो इस बात का ध्यान रहे, इसे हमें लगातार चलाते रहना होगा। और जैसे जैसे ये मेल्ट होने पे आएगी तो इसकी कड़छी पे ये थोड़ा थोड़ा चिपकने लगती है, तो इस बात का ध्यान रखें, उसे कड़छी से छुटाते रहे, नहीं तो वो कड़छी पर ही जम जाएगी। आप देख रहे हैं पानी का यहाँ बिल्कुल यूज़ नहीं है, तो इसलिए लगातार चलाया जा रहा है। यह चाशनी में कन्वर्ट हो चुकी है ऑलमोस्ट। अब ये तिल डालने के लिए बिल्कुल रेडी है, इसमें अब तिल डालते हैं। अब तिल आप इसमें डाल चुके हैं, देखिए तिल और चाशनी को अच्छे से मिक्स करना है और गैस को बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद इसको हमें थोड़ा तेज़ी से फटाफट चलाना होगा ताकि तिल और चाशनी अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हमें इसे एक चिकने प्लेटफॉर्म पर, चिकने पत्थर पर इसे बेलना होगा, तो इसे हम वहीं शिफ्ट कर लेते हैं। और हमें बेलन को भी थोड़ा चिकना कर लेना है, अदरवाइज़ ये चिपकेगा। तो यहाँ पर हम इसे ऑयल लगाकर बेलेंगे, जिससे बहुत अच्छा बिलेगा। अब इसे फटाफट हमें इस प्लेटफॉर्म पर डाल लेना होगा और तुरंत ही बेलना होगा, अदरवाइज़ ये ठंडा होकर कैड़ा हो जाएगा। तो इसलिए अभी मैं कैमरा साइड में रखती हूँ। अब हमें इन्हें चिकनी बेलन की मदद से पतला पतला बेल लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं, और गरम गरम पर ही हमें पिस्ता बुरक देना है। हाँ, गलती से मैं नीचे प्लेटफॉर्म पर चिकनाई लगाना भूल गई हूँ, जिसके कारण कि ये थोड़ा चिपक रहे हैं।
देख सकते हैं मेरी सासू माँ कितनी तेज़ी से इसे फटाफट बेल रही है और ऊपर से इलायची पाउडर भी डाल दिया है जिससे कि वो गरम गरम पे ही चिपक जाए और उसे भी बेल दिया है। अब आप देख सकते हैं कि ये कैसे बिल्कुल पतले पापड़ जैसे हो चुके हैं। इसके ऊपर मैंने इलायची पाउडर डाला था जो कि आप देख सकते हैं आराम से चिपका हुआ है और इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर फ़िलहाल मैंने पिस्ता फ्लेवर और इलायची फ्लेवर दो फ्लेवर की पापड़ी बनाई है। आप चाहे तो प्लेन भी रख सकते हैं विदाउट एनी फ्लेवर, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। और आप चाहें तो इसके जो पिस्ता है और इलायची है, जब आप चाशनी बना रहे हो तो उस समय डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं इसे थोड़ा टेस्ट करके देख रही हूँ, बहुत ही टेस्टी बना है। ये हमारे पिस्ता फ्लेवर वाले हैं और यहीं पर आप देख सकते हैं ये मेरे इलायची फ्लेवर वाले हैं। आपको ऊपर इलायची के दाने दिखाई भी दे रहे होंगे और इसकी खुशबू ही बहुत अच्छी आ रही है इलायची की और टेस्ट भी तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया बने हैं। आप चाहे तो इस पर रोज़ पेटल भी डाल सकते हैं, ड्राइड रोज़ पेटल, और वो बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे वो भी। तो इसी के साथ मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय करते हैं सर्दियों में इस तरह की नई नई डिशेस जो कि आपकी सर्दियों का मज़ा दुगना कर देंगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और हाँ डेफिनेटली मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। ओके बाय दोस्तों।